हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में किस तरह किया जाती है और एक में दिखाए था कि मैनूली किस तरह सो ऑपरेट किया जाता है फिर उसमें हमारा बार्य लिए पूछ बटन होता है एक reverse के लिए पूछ बटन होता है तो हम जब तक forward को प्knowकर तक करेकि रखे और उतनी दिर हमारी मोटर फॉरवाR में चलेगी और फिर स्टॉप करेगे और फिर जितनी दिर रीवास को प्रेस करें intrigued अज्डनी दिर्ण रहों कि यहां एक वना को प्रेस करें तो हमारे 1 मौट कोब में चलेगे और जैसे फूर्वाइब बॉत वटायो को प्रेस करें तो हमारे 3-In April लिमिट स्विच्ट कटा वेसे हमारी मोटर बंद हो जाएगी वह बहुत जेस्ट मेनुल था अब हम क्या करेंगे आटमेंटिक रिवर्स फारोड बनाएगी उसमें क्या होगा ओनली एक स्टॉप पुश बटन होगा और एक स्टार्ट पुश बटन होगा हम उसे एक बार मोट मोटर हमारी स्ट यहां से यहां चलाएगी जैसे यह avis स्टॉफिक घटक राखे का तो जब तक हम इसे बं नहीं करते तो जब भुष बबनि करेंगे च्राइब हो तॉत आप देखा यह्मारी स्टॉण Rogokeatri to और friends ह 2050 हमने तीन वीडियों बना थे तो उस पर हमेशा कमेंट से रहाती है साहथ इस रोजा पर इसकते बना रहा, सालोट्मेटिक किस तरह करे ना किस तरह रहे हैं तो Friends आज हम यह देखें, R2 फ़र्वार इस्टरर के रहा करें तो Ryreek का क्या क्या कि जाती है फिर्ट उससे पहले हम देख लेते हमें components क्या क्या लगेगे फिर्ट कंपोनेंट में देखें तो हमें control mc भी लगेगी दो contactor लगेगे एक forward के लिए एक reverse के लिए फिर्ट आपके contactor में जदी nc terminal है तो ठीक है otherwise जदी nc terminal नहीं है तो उसके लिए auxiliary blocks लगेगे तो यह हमारे पास forward के लिए auxiliary blocks है इसमें दो nc है यह reverse के लिए auxiliary block है इसमें एक nc है हमें जनरल एक nc का काम पढ़ेगा इसलिए हमने एक nc वेला contactor यह use किया है इसके अलावा देखा जाए तो हमें stop push button nc push button लगेगा एक start push button लगेगा एनो का इसके अलावा हमें दो limit switch लगेगे यह हमारे पास दो limit सुझे इसमें यह देखा जाए तो nc टर्मिनल है यह देखा जाए तो एनो टर्मिनल है दोनों लिमिट सुझ है nc और एनो टर्मिनल यह है तो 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 लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखते रही है क्योंकि हम इस वीडियो को जन्रल बनाना नहीं चाहते है क्योंकि इसकी कंच्रोड कोंप्लिकेटेट तो लिए प्ट करते मेंट इसकी कांट्ट्रॉल गाहितनी चीर की जाएगी येम Gebbre यही बाद एमसी भी यह वैं यह ए फेसे आया यह नूट्रल आया फ्रेंट्व सर न्यूट्रल में दोना में डasto देएक नूट्रल न पहले हुआ दिदे लो यह वैं रांट्र आया तो नूट्रल हम लाके थे सारी गंट्र향 वारिण हम वहारे तरीकश Tuave सिंबोल हमने हमारे तरीके से यूज़ कि यह न्यूटल हमने डाइरेक्टर दे दिया है अब फेस की अन्ट्रोल वाइरिंग किस तरह होगी यह देख लेते हैं फेस यहां पर आया यह यह MCB में आया MCB से होते हुए हम पर एक ओरलोड रिले बनेगा यह ओरलोड रिले का NC पॉइंट है यहां से होते हुए ओरलोड रिले में जाएगी ओरलोड रिले से निकलने के बाद do iCd बटन में जाएगी सपट्लाई कि और एंड़ी बटन से ओ अपूइृ बटन में जाएगी औरे अलगी इनओ पूइप बटन से जेसरे में अम्फूइब बटन को प्लेश करेंगे हमारे सप्लाई को reverse के एंटी टर्मिनल से निकले दिप निकलने के बाद यह supply हमारे forward contractor को operate करेगी फ्रेंट्स अभी जस्ट हमने कुछ नहीं किया है क्या किया है देख लेते हैं जैसे हम हमारे supply mcp से निकलने के बाद overload relay से निकलने के बाद nc और no से निकलने के बाद क्या होगा इसमें जैसे हम यहनों पूछ बटन को प्रेस करेंगे तो फ्रेंट्स हमने से इसले निकाला क्यों क्यों इंटर लॉकिंग के लिए जैसे हम जब कोंटेक्टर ऑफ कंडिशन में रखा थे एंसी टर्मिनल से सप्लाइए निकलेगी और forward को operate कर देगी जैसे हम सप्लाइए को on करेगे तो हमाई सप्लाइए यहां से निकलेगी और यहां पर forward कोंटेक्टर operate हो जाएगा अभी जस्ट इतना ही हुआ है कि अगा को अगरेंच अब हमेंसे पहले दो होल्डाउन देना है उसके बाद क्या करना है कि हमारा यह जैसी अफो तो यह ओर ना नेचे उसके लिकन्टोल वाइरिंग होगी तो पहले हम इसके फिल्ट अब्लड़े के लिए दिख लेते तो क्या होगा पहले वरकिंग क्या रहेगी जैसे ही यह operate हुआ जैसे हमारा यह limit तुक्ष उपरेट होगा तो यह contractor चले ओर यह limit सुझ जैसे ओपरेट होगा तो यह contractor उप्धेटर चले कि हम होल्डाउन के लिए को करेगा है यहां से यहां से सप्लाइ निकल रहेगी और यहां से यहां से सप्लाइ निकल रहेगी तब यह ओपरेट कंडिशन में यह लिमिट सुइच अभी ओपरेट हो गाया है तब इसने चलना चाहिए ते यह नो से एंसी निकलेगी एंसी निकलेगी और इस कोंटेक्टर के एंसी मम दे रहे है और यहां से सप्लाइ गंटिन्यू जा ही रहे है तो जैसे यह ओपरेट हुआ तब जब तक उप्रेश और हम इसे प्रेस करेगी अब हमें क्या करना है कि हुल डााउन के लिए है कि टूरर देते यहां से सप्लाइ को लेगे यहां से supply निकली NC से अब हम इसे hold down देना है तो hold down हम किस तरह देते देख लेते हैं प्रिंसे यह color image हो रहा है इसलिए color change कर लए यहां से supply लेगे हम और इसे यहां पर N O में देदेगे यहां से supply continuous अब हम यहां से एक लूपिंग कर देगे हैं हमने स्टाइटर स्टाइटर भी बने तो N O पर supply लाकर रख देते हम यहां से निकालने के बाद और यहां से लूपिंग कर देते हैं इसकी लिमिट तेंक OH फहा जो पोस्टिक्टर उनना चहीं अभी इसके बारा हुआ हुआ कुछ भी नहीं किया जैसे लिमिट उप्रेट हो तो हमारे कांटर भी ऊपरेट होना चाहीं से लिए यह फ्रेंड्स पहले स्की कुल कर ले टे़े इसकी इसकी पूरी कंट्रोल वायरिंग देखेगे ज्यादा कॉंप्लिकेट नहीं हो जए इसके लिए पहले हम इतनी कंट्रोल वायरिंग बना लेते हैं र्रेंड हैं फ्रेंड सामने अभी इतनी ड्राइंग देखे है वह आध्य इस तरह हुई है देख लेते हैं यह हमारा फेज निकला है MCB से, All Load Relay में गया, All Load Relay के NC से निकलने के बाद, NC Push Button में गया, NC Push Button से निकलने के बाद, एनो Push Button में गया, और जैसे हम एनो Push Button को प्रेस करेगे, यह हमारा, इसके Reverse के NC से होते हुए, यहाँ पर आ गया है, तो फ्रेंड्स अभी तो यह स्टी है, अब इसका Hold Down हमने कैसे दिया है, यह Hold Down के लिए Yellow Air यूज़ किया है, इस इस Limit Switch के NC से निकलने के बाद, इस से, NC से Red Wire निकला है, इस केबल से, जो इस केबल से होते हुए, इस Limit Switch के, एनो Point में गया है, इस एनो Point से निकलने के बाद, यहाँ से निकला, यह जब भी हमारा Operate होगा, तो मारा Contactor operate हो जाएगा, इसके एनो से घुमाया है हमने, और यह Red Wire यहाँ पर दे दिया हमने, तो यह दूनों Wire यहाँ पर Connect होगा है, एक तो इस से निकलने के बाद, और Limit Switch के एनो से निकलने के बाद, दो Wire यहाँ पर आ गए, जैसे हमारा Contactor जब यह हमारा बंद है, तो यह Supply Continue निकलती रहेगी, और हमारे Contactor को operate करेगी, बट यह operate कब तक होगा, जब तक यह प्रेस आए, तो Hold Down के लिए देखा जाए, तो यहाँ से यह Supply आई थी, यह NC से निकली थी, यही से एक Wire और उठाया है, और यह इसके NC से जो निकला था, उसे यहाँ पर Hold Down के लिए, यहाँ पर देदी आए, जिससे Continue यहाँ पर Supply आती रहेगी, जैसे हमारा Contactor इसे इंचे करने सा तो यहाँ पर Supply हमें मिल जाएगा, पर्मानेंटली फॉरवर्ड का, ऑपरेट हो जाएगा, तो इससे देख लिए किस तरह काम कर रहा है, जैसे हमें इस लिमिट स्विच को काटेगे, हमारे Contactor, On हो जाएगा, और इससे जैसे काटेगे, यह Off हो जाएगा, अभी हमें यह आ अब जैसे लिमिट स्विच काटेगा, सपोज हमारी मोटर अभी यहां से चली, यहां से यहां तक आ गई, लिमिट स्विच को जैसे काटा, हमारा Contactor, Off हो गया, अब जैसे मोटर यहां से यहां पर आई, जैसे On होआ, हमारा Contactor, Operate हो गया, फ्रेंस आधी ही Control wiring होई है अभी, अब आधियोर कर लेते, जैसे हम क्या करेगे, जैसे मोटर यहां से यहां पर आएगी, सपोज हमारी मोटर यहां से यहां पर आई, यह लिमिट स्विच जैसे कटा, तो इसने बंद होना चाहिए और इसने चालो होना चाहिए, इसकी Interlocking किस तरह करेगे, उसकी Control wiring हम पहले ब इसकी Control wiring कर लेते, किस तरह इसे operate होगा यह कटने के बाद, तो इसके लिए हमें एक और hold down लेना होगा, हम यहां से hold down लेगे, एक और wire लेगे, इसके hold down के लिए, इसको इस limit switch के NC से लेगे, इसके NC से लेने के बाद, यह supply हमारी जाएगी, इस limit switch के A9 में, इस limit switch के A9 से supply जैस तो यहां से supply निकलेगी, यह limit switch को operate होते हैं, यहां से supply निकलने के बाद, forward के NC से, that means just interlocking है, forward के NC से निकलने के बाद, हमारे contactor को operate करेगी, that means यह limit switch जैसी operate हुआ, तो यहां से supply निकलेगी, और हमारे reverse contactor operate हो जाएगा, यह limit switch जैसी काटेगा, और यह limit switch जैसी काटेगा, हमारा forward operate हो जाएगा, फ्रेंड्स से बाद, यह operate कब तक होगा, जब तक हम इसे press करेगे, अब हमें इसे hold down देना है, तो hold down किसे देगे, यहां NC से जो supply निकल रही है, उस supply को हम उठाएगे, उस supply को यहां से लेगे, और contactor के एनों में देदेगे, that means जैसी हमने इसे inch किया, हमारे supply यहां पर आई, तो अब ही, तो अब ही, तो contactor operate होगा, यहीं से हम एक looping ले लेगे, जैसे हमारा contactor operate होगा, यहां से hold down मिल जाएगा, और contactor हमारा permanently on हो जाएगा, तो फ्रेंड्स अब हम पुरा starter की control wiring हो गई है, किस सरा काम करेगी पहले समझ लेते, जैसे हम इसे press करेगे, start push बटन को, हमार limit switch कटेगा, जैसे यह limit switch कटा, तो हमारा reverse contactor operate हो जाएगा, फिर reverse contactor हमारी motor को यहां से यहां तक लाएगा, जैसे limit switch कटेगा, हमारा forward contactor operate हो जाएगा, reverse कट जाएगा, और हमारी motor वापस यहां पर चली जाएगी, तो इस तरब circle चलता रहेगा, और हमारी motor continue on रहेगी, जब त समझाया है उतने हम पहले connection कर लेते हैं देखने देखने किस तरह वाक कर रहा है तो फ्रेंड्स चलिए पहले से connection कर लेते हैं हम समझ रहे हैं ज्यादा complicated हो गया है बड़ आप इससे पूरा देखिए पाउस करके आपके सारे doubts क्लियर हो जाएगे और आपको कोई doubts हो तो comment समझ बताये हम पूरी कोशिश करें कि उसे दूर करने ही चलिए फ्रेंड्स कांट्रोल वाइडिंग पहले कर लेते हैं तो फ्रेंड्स हमने जिस तरह भी drawing बनाई थी उस तरह हमारा connection हो गया है फ्रेंड्स आए नो वीडियो बहुत ज्यादा complicated हो गया वाइडिंग मी बड़ फ्र इसरा वायर जो यहां से उठाया हमने इस लिमिट स्विच के एंची में घाया इस लिमिट स्विच के एंची से निकला तो यहां से देखिए फ्रेंड्स इस लिमिट स्विच के एंची से निकला तो यह एक केबल के थूरू इस लिमिट स्विच के एंची में घाया यह ब्ल वायर यहाँ पे आया, जोसे हमने जोउंड करके इस कॉंटेक्टर के NC में दिया, इस कांटेक्टर के NC से वह पे जिस्ट इंस इन्टर लॉकिंग के लिए यह ओपाग मने कोंटेक्टर हमने यहां से सप्लाई जाती रहेगी और इस वोल्डाउन के लिए यहां इसके एनोग में एनोग के आउट्पूट में दे रहे है यहां पर भी कंट्रियू सप्लाई आ रहे है अब जैसे हमारा कॉंट्रेक्टर हमने से प्रेस किया ऑपरेट हुआ थोड़ा ही ऑपरेट होगा तो यहां से यहां पर जाएगी जैसे ही हमारा कॉंट्रेक्टर ओफ हो जाएगा और यह कंट्रेक्टर ओन हो जाएगा अब यह कंट्रेक्टर मोटर को रिवर्स घुम आएगा और रिवर्स घुम आते हुए यहां पर लाएगा अब जैसे हमारा यहां पर मोटर आ गई यहां प अब हमारी मोटर ओ फॉर्वार्ड मां खुमने लगेगी वह मॉटर जिब याईगी जैसे लिमिट को शुच बटे गारेगा या स्टेक्टर ओप्रेट हो जाएगा और दूसरा सब्सक्राइब जैसे यह से प्रेस करेंगे हमारा फोर्वर्ड कॉंटेक्टर ओपरेat हो आवल एक अब यहां काट नर्ट आप अब सपोज हमारी मोटर ओपरेats्ट होने के बार मोटर यहां से यहां तक बांट करें वो मोटर यहां पर जैसे ही पोची हमारा लिमिट सुछ कट जाएगा यह लिमिट सुछ जैसे ही कटा हमारा फॉरवर्ड ओफ हो गया और रिवर्स ओन हो गया अब हमारे मोटर यहां से यहां पर चलेगी हमारे मोटर जैसे ही यहां पर आई हमारा रिवर्स ओफ हो जाएगा ल इस तरह रिवर्स फर्वार्ट सा आटोमेटिक स्टार बनाया जाता है फ्रेंट थोड़ा सा कॉंप्लिकेटेड होगा है इसकी वाइरिंग बड़ आप इसे पॉस करेंगे जरूर देखिए आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएगे किस तरह हमारा मोटर रन करेंगे एंग्स प्रेंग्स